Hello everyone, welcome back. हम पढ़ रहे थे श्री Vishnu Prabhakar द्वारा रचित एकांकी संस्कार और भावना। ये एक ऐसी एकांकी है जो भारतीय समाज में प्राचीन काल से व्याप्त जातिगत परंपरा से उत्पन्न होने वाली समस्या को प्रस्तुत करती है। Sanskar means the moral values, culture, manners and behavior through which a person and his family is known and judged in the society. In English, we can call it culture, including ethics, morals and behavior. Bhavana means feelings, emotions or sentiments. In this Ekanki, we can see a conflict between sanskar and bhavana. अब आगे पढ़ते हैं। उमा यानी छोटी बहू अविनाश के घर गई थी भाभी से मिलने के लिए, ताकि उनसे यह कहे कि वह अविनाश को छोड़ दे, जिससे एक माँ अपने बेटे से मिल सके। किंतु वह उनकी बातों से इतनी आकर्षित हो गई कि उसे पता नहीं चल रहा था कि वह वहाँ पर है भी या नहीं। अर्थात बड़ी बहू की बातों का वह पूर्ण रूप से समर्थन कर रही थी। उमा की ऐसी मानसिक स्थिति इसलिए हो गई क्योंकि बड़ी बहू अपने स्थान पर बिल्कुल ठीक थी। बड़ी बहू ने माँ का बेटा नहीं छीना था, बल्कि माँ ने ही उसे नहीं अपनाया। अतः विवशतावश पुत्र को भी अपनी पत्नी के साथ अलग रहना पड़ा था। उमा माँ से उसको हुई मोहग्रस्त अवस्था के बारे में बताती है और वह वहाँ से चली आती है, यानी अविनाश के घर से वो चली आती है। ये सब सुनकर माँ को ऐसा लगा कि वह एक स्वप्न देख रही है। जैसे स्वप्न से जाग कर वो पूछती हैं, तो तुम चली आई? हाँ।
माँ गंभीर वेदना से उमा से पूछती हैं, पर तुम वहाँ हो तो आई। अतुल भी जाता है, तुम सब जाते हो, तुम तो निर्मर्म हो और मैं मोह ममता में फंसी हुई हूँ, उसकी सूरत को तरसती हूँ। कैसी उल्टी बात है। उमा क्षमा के स्वर में माँ से बताती हैं, पर माताजी हम क्या उनसे मिलने गए थे? हम तो। तब माँ बीच में टोक कर बोलती हैं, कहते हैं चेतन से अचेतन अधिक शक्तिशाली है, उसमें अधिक आकर्षण है, इसलिए तुम एक दूसरे के प्रति खींचे, चाहे वह प्रेम था चाहे घृणा थी, पर असल बात रक्त के खिंचाव की थी, वह होकर रही। काश की, फिर माँ का स्वर डूब जाता है, काश की मैं निर्मर्म हो सकती, काश की मैं संस्कारों की दासता से मुक्त हो सकती। हो पाती तो कुल, धर्म और जाति का भूत मुझे तंग न करता और मैं अपने बेटे से न बिछुड़ती। स्वयं उसने मुझसे कहा था, संस्कारों की दासता सबसे भयंकर शत्रु है। चेतन का अर्थ होता है जिसमें चेतना हो, अर्थात जो ज्ञानमय हो। इसी तरह अचेतन का अर्थ है जिसमें चेतना तो नहीं होती परंतु भावनात्मकता अवश्य होती है। भावनाएं सदैव स्वच्छंद होती है, यानी फ्री होती है। वहाँ बंधनों एवं अनावश्यक मान्यताओं के लिए जगह नहीं होती। यहाँ एक ही परिवार के लोग मान्यताओं के कारण अलग-अलग रहते हैं। यह उनकी चेतन सोच का कारण है। माँ के न चाहने पर भी भावनाओं एवं संस्कारों के कारण वे आपस में मिलते रहते हैं। यह अचेत शक्ति का परिणाम है। अपनापन भावनाओं के कारण होता है। भावनाओं को देखा नहीं जा सकता, लेकिन उनके प्रभाव के कारण बड़ा परिवर्तन होता है। और यहाँ माँ कहती है कि अविनाश और अविनाश की पत्नी उमा और अतुल, इन चारों लोगों में इस तरह का खींचाव था कि आपस में मिलते रहते थे।
माँ यहाँ संस्कारों की दासता यानी गुलामी की बात कर रही थी। माँ संस्कारों की दासता से बंधी हुई है, जिनके कारण वह अपनी बहू को अपना नहीं सकी थी। माँ को यह भी पता चलता है कि उनका छोटा बेटा अतुल भाभी को मिलने कभी-कभी जाता रहता है और उन्हें इस बात से धक्का लगता है कि उमा बहू भी बड़ी बहू से मिलती रहती हैं, किंतु वे अपने संस्कारों से बंधी है, इसलिए वे वहाँ नहीं जा सकती। वे मन ही मन सोचती हैं कि काश वे संस्कारों की दासता से मुक्त हो पाती। संस्कारों की गुलामी सबसे भयंकर शत्रु है, ये उनसे बड़ा बेटा अविनाश ने कहा था। तब उमा माँ से पूछती है, ये बड़े भैया ने कहा था? हाँ, उसी ने कहा था। मैंने उसे बहुत समझाया, अपने प्रेम की दुहाई दी, पर वह सदा यही कहता रहता, माँ, संतान का पालन माँ बाप का नैतिक कर्तव्य है। वे किसी पर एहसास नहीं करते, केवल राष्ट्र का ऋण चुकाते हैं। वे ऋण मुक्त हो, यही उनका परितोष है। इससे अधिक मोह है, इसलिए पाप है। पर मैं क्या करूं? मैं जो इससे अधिक है उसी को पाने के लिए आतुर है। मैं ही क्यों, सभी माता पिता यही चाहते हैं। तभी मैं समझती हूँ उस डाकिन ने मेरे बेटे को मुझसे छीना है, पर वास्तव में दोष उसका नहीं है। यानी इस डायलॉग में माँ उमा से कहती है कि उसका बेटा अतुल सदा उससे कहता था कि माँ बाप यदि अपने संतानों का पालन पोषण करते हैं तो यह उसकी नैतिक जिम्मेदारी है, यह उनका कोई एहसास नहीं है। संतान उत्पन्न करके और उनका पालन पोषण करके माँ बाप राष्ट्र का ऋण चुकाते हैं और उन्होंने अब संतान को पाल पोस कर बड़ा कर दिया तो वे ऋण से मुक्त हो गए हैं। यही उनका परितोष है, यानी सेटिस्फैक्शन है। और उसने यह भी कहा कि इससे अधिक मोह रखना पाप है। और माँ कहती हैं वह पापी है क्योंकि वह इससे अधिक चाहती है। क्योंकि माँ चाहती थी कि अविनाश उनकी मर्जी के अनुसार ही सारे काम करे और बड़ी बहू को दोषी समझती थी, लेकिन अब वह अपने को यानी स्वयं को दोषी समझने लगी है।
ये सुनकर उमा माँ से कहती हैं, माताजी, लगता तो मुझे भी ऐसा ही है। इसी बीच अतुल वहाँ आता है। स्वस्थ युवक है अतुल, सावला रंग, मुख पर गंभीरता यानी दृढ़ता है और आँखों में सौम्यता। अतुल को देखकर उमा उठती है, क्षण भर उसे देखती है। वह सदा की तरह शांत है, यानी अतुल बहुत शांत है। फिर रसोई की ओर उमा चली जाती है। अतुल सीधे आकर कुर्सी पर बैठ जाता है और माँ को देखकर कहता है, क्या बन रहा है माताजी? क्या बन रहा है मतलब यहाँ क्या बातचीत हो रही है। माँ अनसुना करके अतुल से कहती हैं, तूने सुना? क्या? भीगे स्वर में माँ कहती है, अविनाश बहुत बीमार था। जूता खोलते खोलते अतुल माँ से बताता है कि हाँ, उन्हें हैजा हो गया था। ये सुनकर माँ अचरज से पूछती है, अचरज मीन सरप्राइज, तू जानता था? अतुल ने कहा, हाँ। तूने मुझसे कहा तक नहीं? तुमसे कहता क्यों? क्यों, क्या मैं उसकी माँ नहीं थी? ये सुनकर अतुल मुस्कुराता है और कहता है, माँ तो हो, पर सुनकर क्या करती? क्या उसके पास जाती? माँ जवाब नहीं देती। अतुल फिर कहता है, मैं जानता था तुम वहाँ नहीं जा सकोगी और जाने से भी क्या होता है। जब तक तुम उस नीची श्रेणी की विजातीय भाभी को घर नहीं ला सकती, तब तक प्रेम और ममता की दुहाई व्यर्थ है। तुम सब निर्मर्म हो, निर्मर्म। बीच में रोककर माँ पूछती है, मैं निर्मर्म हूँ? अतुल कहता है, निर्मर्म ही नहीं, कायर भी। जिन संस्कारों में तुम पली हो, उन्हें तोड़ने की शक्ति तुम में नहीं है माँ। इस कथन से अतुल के मन का क्षोभ स्पष्ट दृष्टिगत हो रहा है। वह समझता है, जब तक माँ दूसरी जाति की भाभी को घर नहीं ला सकती, तब तक माँ का प्रेम और ममता की दुहाई देना व्यर्थ है।
यानी वह सोचता है, जहाँ प्रेम और ममता होती है वहाँ अन्य बातों का कोई स्थान नहीं होता। इसलिए वह सोचता है कि माँ व्यर्थ में ही प्रेम और ममता की दुहाई दे रही है। और अतुल ने माँ को निर्मर्म के साथ साथ कायर इसलिए कहता है क्योंकि उनमें उन संस्कारों को जिनमें वह जकड़ी हुई थी तोड़ने का साहस नहीं था। इसके लिए उन्होंने अपने बेटे को भी अपने से दूर कर दिया था क्योंकि उसने अंतर्जातीय प्रेम विवाह किया था। अमित ने माँ को निर्मर्म और कायर कहा। अमित का यह डायलॉग सुनती हुई उमा प्रवेश करती है। उसके हाथ में चाय की ट्रे है जिसे वह कमरे में ले जा रही है, पर बात सुनकर रुकती है और कहती है, अपने पति से कहती है, लेकिन आप में तो है, आप तो वहाँ गए होंगे। तब अतुल कहता है, मुझे वहाँ जाने के लिए कोई काम नहीं था, इसलिए नहीं गया। ये सुनकर उमा और माँ एक साथ कहती है। उमा कहती है, आप भी नहीं गए? और माँ कहती है, हैं, तू भी नहीं गया? उमा के हाथ में प्याले झनझनाते हैं। उमा के हाथ में चाय के प्याले थे और यह डायलॉग बताते समय उमा के हाथ में चाय के कप्स शेक हो जाते हैं। अतुल पूछता है, जाकर क्या करता? उमा उपहास भरे स्वर में, उपहास मीन्स मजाक, जोकिंगली, भाई के मरने का समाचार सुनकर भी आपका हृदय नहीं पसीजता? यहाँ इस डायलॉग में उमा अपने पति से पूछती है, भाई के मरने का समाचार सुनकर भी वह अपने भाई से मिलने नहीं गया, उसका हृदय इतना कठिन है। यह सुनकर अतुल शांत स्वर से उमा से कहता है, उमा, यदि तुम भाई साहब को जानती होती तो ऐसी बात नहीं करती। मुझे तो क्या, वे मेरे डॉक्टर को भी अपने पास नहीं आने देते। उमा बोलती हैं, लेकिन फिर भी आप उनके भाई थे, आपको देखकर उन्हें शांति मिलती। वे उमा का डायलॉग पूरा नहीं होता है और अतुल उठता है और नौकर को पुकारता है, राम सिंह पानी ले आओ। तब वहाँ शीघ्रता से कोई चलता है और आवाज़ आती है, लाया सरकार। अतुल उमा की ओर मुड़कर कहता है, देखो उमा, भाभी से बढ़कर भैया का और कोई नहीं है। यह कटु सत्य हमें स्वीकार करना ही चाहिए। इसलिए उनके होते हमें कुछ भी करने का अधिकार नहीं था और न है। कटु सत्य means bitter truth, harsh truth. यानी अतुल कहता है कि भैया को देखने के लिए भाभी थी और भाभी से बढ़कर और किसी को अधिकार नहीं था भैया को देखने का। यह सुनकर उमा त्रस्त होकर चली जाती है। अनप्लेसेंट होकर वह अंदर चली जाती है। माँ भी उठती है। नौकर पानी ले आया। अतुल हाथ मुंह धोने लगता है। कई क्षण केवल पानी गिरने का शब्द होता रहता है। फिर बाहर का द्वार खुलता है। मिसरानी प्रवेश करती हैं। मिसरानी मीन्स ब्राह्मण स्त्री जो अपना निर्वाह करने के लिए दूसरों का भोजन पकाती है। प्रौढ़ा है और एक फटी हुई ऊनी चादर ओढ़े हैं। मिसरानी वृद्धा है और एक फटी हुई शॉल ओढ़े हैं। सिमटी सी अतुल को देखती हुई अंदर चली जाती है। संकोच से अतुल को देखती है और वह अंदर चली जाती है। अतुल उसे देखकर भी नहीं देखता। फिर अंदर से बातें करने का स्वर उठता है। शीघ्र ही वह तीव्र हो जाता है। सूर्य की किरणें धीरे धीरे विदा लेती है, यानी संध्या आती है। संध्या विश्व के रंगमंच पर प्रवेश करती है, थके विश्व को सहलाने के लिए। तभी माँ कमरे से बाहर आती हैं। वे अब और भी उद्विग्न हैं, यानी परेशान है। उनके पैर डगमगाते हैं, वाणी रूठ जाती है, यानी माँ घबराई हुई है, यानी मिसरानी ने माँ से कुछ कहा है और इससे माँ बहुत परेशान है। और माँ अतुल से कहती हैं, अतुल तूने और भी सुना? क्या माँ? अब अविनाश अच्छा हुआ तो उसकी बहू बीमार पड़ गई। कहते हैं उसके बचने की कोई आशा नहीं है। अतुल ने कहा, हाँ सुना तो है। तब उमा प्रवेश करती हैं। उमा भी पूछती हैं, क्या सुना है? अतुल कहता है, यही कि भाभी मरणासन्न है। अतुल के मुंह से यह सुनकर उमा चकित होकर पूछती हैं, क्या?
माँ पूछती है, तो तुझे यह भी पता है? अतुल जवाब देता है, हाँ माताजी, मुझे पता है और यह भी पता है कि अपने प्राण खपाकर भाभी ने भैया को तो बचा लिया था, परंतु भाई के पास भाभी को बचाने के लिए प्राण नहीं है। यानी अतुल कहता है कि भाभी ने भैया को बहुत अच्छी तरह से देखा है, यानी अपने प्राण देकर देखा है, लेकिन भैया को भाभी को देखने के लिए प्राण नहीं है, यानी उतना स्वस्थ नहीं है भैया। अब भाभी की हालत बहुत नाजुक है। माँ बहुत परेशान हो जाती हैं और अनसुना करके अतुल से पूछती हैं, अतुल तो अविनाश की बहू मर जाएगी? अतुल ने कहा, सुना तो ऐसा ही है। उमा आश्चर्य से पहले माँ को देखती हैं, फिर पति को, फिर पूछती हैं, आप क्या कह रहे हैं? आप वहाँ नहीं गए? नहीं नहीं, आप वहाँ जाइए। अतुल उसी तरह शांत स्वर में कहता है, कोई लाभ नहीं होगा उमा, भैया में एक दोष है। वे जो कहते हैं करना जानते हैं। उनके पास पैसा नहीं है, परंतु उसके लिए वे किसी के आगे हाथ नहीं पसारेंगे। वे फौलाद के समान है जो टूट जाता है पर झुकता नहीं। फौलाद मीन्स लोहा, यानी हार्ड मेटल, स्टील। यानी इस डायलॉग द्वारा अतुल कहता है कि उसका भाई अविनाश स्वाभिमानी है, विपत्ति पड़ने पर भी किसी के सामने याचना नहीं करता, चाहे इसके लिए उसे कितनी भी हानि उठानी पड़े। वे लोहे के समान है, टूट जाता है लेकिन झुकता नहीं। ये सुनकर उमा कांपती हुई पूछती है, लेकिन भाभी को कुछ हो गया तो? अतुल गंभीरता से कहता है, भाभी को कुछ हो गया तो तो क्या होगा? अतुल भी अब डरा हुआ है और कहता है, नहीं उमा, इससे आगे सोचने का अधिकार मुझे नहीं है। ये सुनकर माँ सहसा आगे बढ़ जाती है और कहती है, लेकिन मुझे तो है। अतुल उसी तरह जवाब देता है, अधिकार तो तुम्हें भी नहीं है माँ, पर तुम सोचो तो तुम्हें कोई रोक भी नहीं सकता। माँ परेशान हो जाती हैं और बोलती हैं, तो मैं सोचती हूँ अविनाश की बहू को कुछ हो गया तो शायद अविनाश भी।
आगे वह नहीं बोल पाती हैं, वाणी फूट पड़ती है। उमा चकित होकर उन्हें देखती है और पुकारती है माँ को, माताजी, माताजी। माँ कहती हैं, हाँ बेटी, मैं उसे जानती हूँ, वह नहीं बचेगा, नहीं बचेगा। माताजी, आप क्या कह रही हैं? अतुल गंभीरता से माँ से पूछता है, माँ तुम इतना जानती हो? हाँ उमा, अतुल, मैं ठीक कह रही हूँ, वह नहीं बचेगा। उसे बचाने की शक्ति केवल मुझी में है, केवल मुझी में। उमा और अतुल दोनों एक साथ आश्चर्य से माँ को बुलाते हैं। माँ उसी तरह फिर बोलती हैं, अतुल, इसलिए मैं कहती हूँ तू एक बार मुझे उसके पास ले चल। वह निर्मर्म है, पर मैं माँ हूँ, मुझे निर्मर्म नहीं होना चाहिए। मैं उसके पास चलूँगी। ये सुनकर उमा खुशी से कांप उठती है। अतुल उसी तरह गंभीर है। अविनाश की बहू को यदि कुछ हो गया तो अविनाश भी नहीं बचेगा। माँ इस बात को अच्छी तरह जानती है। उसे ज्ञात है कि अविनाश अपनी पत्नी को बहुत प्यार करता है। पैसे के अभाव में यदि वह नहीं बच सकी तो अविनाश भी जीवित नहीं रह पाएगा। माँ के अनुसार अविनाश निर्मर्म है, क्योंकि वह अपनी माँ से तब से एक बार भी मिलने नहीं आया था जब से उसने विवाह करके अलग रहना शुरू कर दिया था। अविनाश के घर की दशा जानकर माँ व्याकुल हो उठती हैं और अपने संस्कारों को तोड़कर पुत्र से मिलने के लिए व्याकुल हो उठती हैं। यहाँ पर उनके हृदय की सहज ममता को महसूस किया जा सकता है। माँ के यह शब्द सुनकर उमा खुश होकर कहती हैं, माँ तुम कितनी अच्छी हो। अतुल गंभीरता से कहता है, अभी चलो माँ, पर चलने से पहले एक बात सोच लो। यदि तुम उस नीच कुल की विजातीय भाभी को इस घर में नहीं ला सकी तो जाने से कुछ लाभ नहीं होगा। माँ शांत स्वर से कहती हैं, जानती हूँ अतुल, इसलिए तो जा रही हूँ।
ये सुनकर अतुल बहुत खुश हो जाता है और कहता है, ऐसी बात है तो चलो माँ, अभी चलो। और राम सिंह को पुकारता है, यानी नौकर को, राम सिंह तांगा लाओ अभी इसी वक्त, और उमा तुम भी चलो शीघ्र। उमा। तांगा मीन्स हॉर्स कार्ट। राम सिंह से गाड़ी लाने के लिए कहने के बाद वह बड़े कमरे से होकर बाहर जाता है। अतुल की आंखें भर आई हैं। माँ और उमा कई क्षण तक शून्य में ताकती रहती है। वातावरण में शांति और स्निग्धता है। सहसा उमा को पुस्तक के वाक्य याद आते हैं। पुस्तक यानी पहले हम लोगों ने देखा था कि उमा एक पुस्तक पढ़ रही थी, उस पुस्तक में एक वाक्य थी, है ना। वह वो वाक्य फुसफुसाती है, यानी उमा, जिन बातों का हम प्राण देकर भी विरोध करने को तैयार रहते हैं, एक समय आता है जब चाहे किसी कारण से भी हो, हम उन्हीं बातों को स्वीकार कर लेते हैं। उमा का मुख प्रकाश से मुखरित हो उठता है। नौकर ने पीछे से स्विच दबा दिया है, यहीं पर पर्दा गिर जाता है। जीवन भर माँ संस्कारों में बंधी रही और इस कारण उन्होंने अपनी विजातीय बहू को घर में प्रवेश भी नहीं करने दिया, किंतु पुत्र की बीमारी और तत्पश्चात बहू की जानलेवा बीमारी उन्हें विचलित कर देती है। जिस बात के लिए माँ इतनी कठोर रही थी, किंतु अब ऐसा वक्त आ गया था कि उसे उन्होंने चुपचाप स्वीकार कर लिया था। इस एकांकी के द्वारा एकांकीकार हमें यह संदेश देते हैं कि व्यर्थ के संस्कारों में जकड़ कर अपने लोगों को दूर नहीं कर देना चाहिए। समाज क्या कहेगा, इस भय को त्याग कर सामाजिक बुराइयों को दूर करने का प्रयास करना चाहिए। ऊंच नीच और जाति जाति में भेदभाव करना रूढ़िवादी सोच का परिणाम है। इस संसार में सभी समान है, इसलिए सबको बराबर का सम्मान दिया जाना चाहिए। अगले वीडियो के साथ फिर मिलेंगे, तब तक के लिए धन्यवाद।